नमस्कार मित्रों, आपका मेरी चैनल Various Aspects of Life में स्वागत है और मैं आज आपके साथ में शेयर करना चाहूंगी हरी हल्दी का अचार यानि हल्दी देखे ये सर्दियों में मिलती है कच्ची हल्दी हरी यानि कच्ची देखेगा ये इस तरह की होती है फ्रेंड्स आप देखे बहुत अच्छी रहती है ये शरीर के लिए आप इसको कच्ची इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे अद्रक यूज़ करते हैं, आप इसको साफ करके, इसका छिलका उतारके, आप इसको क्रश करके, दूद में डाल करके बच्चों को पिला सकती हैं, हलवा बनाती हैं, तो उसके अंदर जो थोड़े से इसको कस करक वैसे आप साल भर भी इसको बना करके रख सकती है पर मैं थोड़ा थोड़ा बनाऊंगे और इसको हल्दी कव मैं हरी मिर्च के साथ में इसका आचार बनाऊंगी हरी मिर्च मैंने उतने ही लिये जिससे इसका तीखे पन में थोड़ा स्वाद बढ़ जाए तो फ्रेंड्स यह स्लाइस काट लेंगे पहले इसको छी लेंगे पीलर की साहता से आप नाइफ से भी इसको रगड करके इसके इस तरह से निकाल सकती है इसके चिलके को और पीलर से भी निकाल सकती है पर नाइफ से निकालेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा पीलर से इसका थोड़ा जो इसका फ्रेंड्स मिर्चे मैंने काट ली हैं और हल्दी को छीलते समय आपके हाथ पीले हो सकते हैं अगर पीले हाथ नहीं चाहती हैं और उससे बचना चाहती हैं तो आप गलव्स पहन सकती हैं आप जैसा चाहें वैसा कीजिएगा, मगर मैं पहले बता देना चाहूंगी कि इससे हाथ पीले हो जाते हैं और जो साफ होने में टाइम लगता है, इसलिए ध्यान रखेगा, आप इससे अवाइड करना चाहती है, तो आप गलवस पहन करके भी इसको इसका कलर न लगे, इसलि किलने के बाद भी मैंने वाश किया, वाश करने के बाद पहुचा और उसे इस तरह के स्लाइस बना लिया, और मिर्चों को भी मैंने काट लिया, और मैंने इन्हें हल्दी को काटता से मैं, दस्तानों का प्रयोग किया, देखे ये भी, गलवस भी देखेगा आप इस तरह से यलो हो गाएं तो आप इस अपने हाथों को बचाते हुए आप अगर बचाना चाहती है तो gloves का प्रियोग कर सकती है friends अब हम इसे धूप में रख देंगे और मिर्च को थोड़ा समय एक घंटा रखेंगे तो हल्दी को दो घंटे तक हम दूप में रखेंगे तो friends अब हम इसका बाद का प्रोसेस इसके सूखने के बाद यानि एक देड़ घंटे के बाद में करेंगे Hello friends देखें ये मैंने जो हमारी हल्दी थी उस हल्दी को मैंने तीन चार घंटे धूप में रखा और ये इस तरह से हो गई है आप देख पाएंगे देखें इस तरह से आधी आधी सूखी सूखी हो गई है मिर्चें भी मैंने दूप में रखी थी और ये भी इस तरह की हो गई है और इसमें अब हम इसका एक सिम्पल सा चार डाल के रखेंगे जो हमारे पेट के लिए और हमारी सर्द्यों के लिए हमें गर्मा हट दे इसमें लगने वाला है मैंने ये राई ली है पिसी हुई और सफेद सी सॉल्ट और लेमन जूस करीपता मिर्च है ही और हल्दी यह हमने जो सुखाई थे फ्रेंट्स इधर मैंने कढ़ाई में दो टी स्पून यह 10 ml के करीब मैंने इसमें यह ओयल लिया है और यह इतना सा ओयल मैंने इसलिए लिया है कि हमारा जो यह राई है यह इसमें पक जाए और साथ ही हमारी करीपता जो है वह इसके अंदर कर एकदम अच्छा करकर हाट भगा हो जाए क्योंकि थोड़ा सा इसमें करीपता भी डालेंगे हम आइब अफनी गैस को सिम पर ले आते हैं थोड़ा बंद हो गई थी देखिए सिम पर ले आते है और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे हमारी राई और इसको हल्का सा चला लेते हैं ताकि इसका कच्चापन खतम हो जाए और इसी में करी पत्ता भी डाल देते हैं करी पत्ते को अच्छे से यह दिखें यह अच्छी तरह से हो गया है कच्चा नहीं मतलब सूख जाना चाहिए क्रिस्पी हो जाना चाहिए अब गैस को बंद कर देंगे और इसमें हमारे दोनों तरह के नमक डालेंगे और इसी में अपना लेमन जूस मैंने टीम निम्बू का जूस निकाला है और गैस बंद कर दिये और इसमें अब अपना मिर्च और हल्दी को डाल देंगे गैस बंद कर देने है फ्रेंट्स यह देखे फ्रेंट्स हमारा यह अचार तयार है यह देखे इसमें हमने सिम्पल डाला है इसमें केवल मिर्च का तीखा पनाएगा वह हरी मिर्च से ही आएगा बाकी नीम्बू और नमक अब जब यह थंडा हो जाए तो आप इसे भर करके एर टाइट डब्बे में किसी ग्लास वाली शिशी के अंदर या प्लास्टिक के डब्बे के अंदर फिल्कूल ठंडा होने के बाद इसमें भर करके रख देंगे और फ्रेंट्स यह आप इस अचार को आप सालो रख सकते हैं मगर मैं इसको थोड़ा थोड़ा ही बनाती हम इतना ही बनाती हम जिसने के सर्दयो में ही इह खतम हो जाया क्योंकि हल्दी जो बहुत गरम हो जाती है और गरमयों में यह ज़्यादा खानी भी नहीं चाहिए परन्तु सर्दयों में इसको आप इसका लाप उठाइएगा और friends, अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद आता है, तो please try it, like, subscribe and share my channel. Thanks for watching my video.